मेहनत बेकार नहीं जाती कहानी हिंदी मॉरल कहाँ। हम जीवन में बहुत सी बातों को सोचते हैं और हम ये सोचते हैं Hindi story with a moral की ये सब अपने आप ही पूरी हो जाए तो कितना अच्छा होगा, या हम अगर कोशिश करें तो हमारी कोशिश बेकार हो गई तो क्या होगा, बट ऐसा नहीं सोचना चाहिए। कुछ आदमी एक जगह पर बैठकर यह बातें कर रहे थे कि हमें कुछ ना कुछ तो ऐसा करना चाहिए जिससे कि हमारे गांव में खुशहाली आ सके, because हम ये देख रहे हैं कि हर रोज़ कोई ना कोई मुसीबत आकर खड़ी हो जाती है जिससे सभी लोग परेशान हो रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है, कोई भी इस बात को समझने में बहुत दिक्कत महसूस कर रहा था, because अभी हाल ही में कुछ गांव वालों की फसल भी खराब हो चुकी थी। इसका मुख्य कारण था वहां पर बारिश ना होना, गांव में साफ सफाई ना होने की वजह से भी ये बीमारियां बढ़ रही थी। सभी लोग बीमारी से भी परेशान थे, बट कुछ भी नहीं हो रहा था। वह कितना कर सकते थे वह सोचने में बहुत समय लगा रहे थे। तभी पास ही के गांव से एक आदमी आया और उनसे मिला। सभी लोगों को एक साथ खड़े हुए देखकर पूछने लगा कि आप लोग परेशान क्यों हैं, तो सभी लोगों ने कहा कि हम अपनी परेशानियों से परेशान हैं। वह बात ही समझ नहीं पा रहा था because कोई भी सही तरीके से नहीं बता रहा था। वह आदमी कहने लगा कि तुम मुझे सही तरीके से बताओ कि क्या बात है जिससे सभी लोग परेशान खड़े हैं। उन्होंने बताया कि पिछले साल भी बहुत ही कम फसल हो पाई थी, बट इस बार बारिश ना होने की वजह से काफ़ी फसल खराब हो चुकी है और हमारे पास कोई अन्य साधन भी नहीं है जिससे कि हम अपनी पानी की समस्या को भी दूर कर सकें, और साथ ही यहाँ पर साफ सफाई ना होने की वजह से बीमारियां भी बढ़ रही हैं। तभी उस आदमी ने सभी आदमियों को देखा और सोचने लगा कि यह लोग या तो काम करना नहीं चाहते हैं या फिर यह बहुत ही आलसी हो गए हैं। वह आदमी कहने लगा कि आप लोग की मेहनत कर रहे हैं, बट आपने कभी भी यह नहीं सोचा कि जो काम आप खुद कर सकते हैं उसके लिए कोई और करेगा। आपके पास में ही नदी बहती है जिसको पार करके मैं यहाँ पर आया हूँ। क्या आपने कभी सोचा है कि उस नदी का पानी इस्तेमाल किया जाए? कहने लगे कि वह नदी काफ़ी दूर है और उसका पानी इस्तेमाल करने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और यह कितनी कामयाब हो पाएगी यह भी समझना बहुत मुश्किल है। वह आदमी कहने लगा कि आपका गांव ज़्यादा बड़ा नहीं है, आप कुछ ही लोग हैं यह मैं मानता हूँ, बट अगर आप कुछ लोग भी मेहनत करते हैं तो बहुत कुछ कर सकते हैं। आप कह रहे हैं यहाँ पर साफ सफाई नहीं है, अगर आप साफ सफाई रखना चाहते हैं तो आप खुद मेहनत कीजिए। अगर आप खुद मेहनत करेंगे तो यहाँ पर खुद ही सफाई हो जाएगी, जिससे बीमारियाँ नहीं। अगर आप खुद मेहनत करते हैं तो उस नदी का पानी आप अपने खेतों तक लेकर आ सकते हैं, जिसका प्रयोग करके आप अपनी परेशानियों को कम कर सकते हैं। तभी उन गांव वालों में से एक आदमी खड़ा हुआ और कहने लगा कि यह कहना बहुत आसान है बट करना बहुत मुश्किल। अगर हम इस तरह का प्रयोग करेंगे तो हो सकता है कि वह प्रयोग कामयाब ना हो और हमारी सारी मेहनत बेकार ही चली जाए। उस आदमी ने उसे समझाया कि माना कि आप बहुत ही थोड़े लोग हैं, बट आप अगर मेहनत करते हैं तो मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। अगर आप सही दिशा में मेहनत कर रहे हैं तो वह मेहनत जरूर सफल होती है। आप अगर उस नदी के पानी का प्रयोग कर सकते हैं तो आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। उसका पानी लाने के लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी, यह मुझे पता है, बट मेहनत करते हैं तो वह पानी आप अपने खेतों तक जरूर ला सकते हैं। सभी गांव वालों ने उसी दिन से उस तरफ जाने का विचार कर ही लिया था। जिस तरह नदी बहती थी सभी लोग वहां पर गए और वहां से पानी लाने के लिए उन्हें काफ़ी मेहनत करनी पड़ रही थी। लगभग एक सप्ताह बाद नदी के पानी को अपने गांव के खेतों की ओर उन्होंने मोड़ दिया था और जब सभी लोग ये कहने लगे कि हम लोग सिर्फ विचार ही करते रहते हैं, अगर विचार करने की जगह काम पर ज़्यादा ध्यान देते तो ये काम हमारा बहुत साल पहले ही हो गया होता। हमने बहुत बार सोचा था कि ऐसा करने से हमें सफलता मिलेगी, बट उस सफलता को पाने के लिए हमने मेहनत नहीं की थी। अगर मेहनत कर लेते तो हम इस परेशानियों को पहले ही दूर कर सकते थे। हमें जितनी बड़ी परेशानी लग रही थी उतनी ये थी नहीं, हमने उसे बहुत ही बड़ा बना दिया था। अगर हम चाहते तो ये छोटी सी परेशानी को कभी भी दूर कर सकते थे। इसलिए इंसान को जीवन में कभी भी आलस नहीं करना चाहिए। अगर हम जीवन में आलस करते हैं तो कभी-कभी जो सपना हम देखते हैं वह सच कभी नहीं हो सकता। इसलिए अपने सपनों को सच करने के लिए आपको आलस छोड़ना होगा, मेहनत करनी होगी। जब आप मेहनत कर पाएंगे तो उसकी सफलता जरूर प्राप्त होगी। एक आदमी ने उनके जीवन को बदल दिया था, अगर वह न आता तो वह सभी लोग सोचते रहते हैं और सोचने से कभी काम नहीं होते। काम को खत्म करना है तो उन्हें सोचने के बजाय करना जरूरी होता है। अगर हम कोई भी काम अपनी ईमानदार से करते हैं तो वह पूरा जरूर होता है, मेहनत बेकार नहीं जाती। कहानी अगर आपको पसंद आई है तो आप इसे शेयर जरूर करें और कमेंट करके हमें भी बताएं। गरीब आदमी की हिंदी कहानी, हिंदी स्टोरी। शाम का वक्त हो रहा था और ऑफिस से घर जाने के लिए निकले ही थे। ये सफ़र भी लगभग बीस किलोमीटर का था। पहले बस और फिर टेम्प के बाद ही घर पहुंचा जा सकता था। यही रोज का काम था। सफ़र भी इंसान को बहुत थका देता है। बस से जब नीचे उतरे तो टेम्प का इंतज़ार कर रहे थे। काफ़ी देर हो गई थी पर उस तरफ जाने को कोई तैयार नहीं था। तभी कुछ देर और सोचा कि इंतज़ार कर लिया जाए, उसी तरफ का कोई और टेम्प आ जाएगा। टेम्प का इंतज़ार चल रहा था कि एक छोटा लड़का कुछ खाने को मांग रहा था पर कोई कुछ भी देने को तैयार नहीं था। हम सभी को ऐसा ही लगता है कि ये ऐसे ही मांगते रहते हैं, पर हर बार ऐसा नहीं होता है। दूर से सब कुछ दिखाई दे रहा था कि लड़का बारी बारी से सभी के पास जा रहा था पर कोई भी कुछ नहीं दे रहा था। तभी एक कार वह पर आकर रुकी। उस लड़के ने कार वाले से कुछ मांगा पर अंदर से उसने एक खली लिफाफा फेंका। उसमें कुछ लग नहीं रहा था, कुछ होगा। लड़के ने वह उठाया और वह से चला गया और कुछ दूरी पर जाकर उसने देखा कि उसमें कुछ नहीं था। उसके पास बैठा एक गरीब आदमी यह सब देख रहा था कि लड़का बहुत ही भूखा है और उसने अपने खाने में से लड़के को कुछ दिया और वह लड़का खाने लगा। आपको क्या लगता है कि इसमें ऐसा क्या है जो आपको समझ में आया? साफ दिखाई देता है कि अगर इंसान अमीर है तो उसके पास कुछ नहीं है और अगर इंसान गरीब है, है तो उसके पास सब कुछ है। कहने का मतलब है कि एक गरीब आदमी सबकी तकलीफ समझ सकता है because उसके अंदर किसी बात की चाह नहीं है। वो अपने दिल से सोचता है और सबको अपने जैसा ही समझता है और मदद करता है। हम यहाँ पर ऐसा कहना नहीं चाहते हैं कि सब अच्छे या बुरे होते हैं, पर इंसान अगर मदद करे तो कुछ जाता नहीं है। हो सकता है कि उसे हमसे ज़्यादा ज़रूरत है, आखिर हम सब एक ही तो है, इसलिए ज़रूरत पड़ने पर सबकी मदद ज़रूर करे। अगर आपके पास भी ऐसी की कोई बात है जो आप हमें बताना चाहते हैं तो आप हमें भेज सकते हैं। भेजने के लिए आप हमारी मेल या कमेंट बॉक्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको ये बात अच्छी लगी है तो आप हमें ज़रूर बताएं। गरीब आदमी के पास कुछ नहीं होता है, बट ध्यान से देखा जाए तो उसके पास बहुत कुछ होता है जो हमें नज़र नहीं आता है। ये बात उस समय की है जब एक अमीर आदमी उस छोटे से गांव में आया था। वो उस गांव को देखता है तो उसे लगता है कि मुझे गांव में तरक्की के रास्ते लाने चाहिए। ये गांव बहुत गरीब लगता है, यहाँ के लोग भी बहुत गरीब है। वह अमीर आदमी उस गांव में काम शुरू करता है। सभी को स्वच्छ पानी मिले, कोई भी बीमार न हो, वह सभी साधन को उस जगह पर लाना चाहता है। वह अमीर आदमी कार से गांव में आता है, बट जब वह कार से एक जगह पर रुकता है तो उसका बैग नीचे गिर जाता है जिसमें बहुत सारा धन होता है, जो कि वह गांव में प्रयोग करना चाहता है। वह अमीर आदमी चला जाता है, उसे पता नहीं था कि उसका बैग गिर गया है। वह गरीब आदमी उस बैग को देखता है, उसमें बहुत सारा धन होता है। वह उस अमीर आदमी को आवाज़ भी लगाता है, बट कुछ नहीं होता है because वह जा चुका था। उस गरीब आदमी के पास बहुत सारा धन था जो कि उसके काम आ सकता था, बट वह ऐसा नहीं सोचता है। वह उस बैग को लेकर गांव की ओर जाता है। वह अमीर आदमी देखता है कि उसका बैग किसी ने चोरी कर लिया है। वह उस गांव की ओर देखता है, उसे लगता था कि यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, बट अब वह सोचता है कि मुझे नहीं लगता है कि यहाँ के लोग अच्छे हैं, because मेरा बैग चोरी हो गया है, यहाँ के लोगों ने ही ऐसा किया है। वह सभी लोगों को बुलाता है। वह कहता है कि मैं इस गांव में तरक्की लाना चाहता था, मगर ऐसा नहीं हो सकता है because मेरा धन चोरी हो गया है। वह चोर तुम में से कोई भी हो सकता है जिसने मेरा बैग चोरी किया है। वह सभी मना कर देते हैं because उन्हें लगता है कि हमारे गांव में ऐसा कोई भी नहीं कर सकता है। कुछ समय बाद ही वह गरीब आदमी आता है। वह कहता है कि आपका बैग गिर गया था, जिस जगह पर आप रुके थे मैंने आपको आवाज़ भी लगाई थी, बट आपने सुना नहीं था। ये सुनकर वह अमीर आदमी सोचता है कि मैंने इन सभी को बुरा कहा है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, वह इतना धन देखकर भी लालच में नहीं आए हैं, ये गांव बहुत अच्छा है, मुझे यहाँ पर बहुत सारे काम करने हैं। बट वह अमीर आदमी इस बात से भी दुखी था कि उसने सभी को चोर कहा था, जबकि यह गरीब जरूर है मगर इन्हें धन का लालच नहीं है। इसलिए जीवन में हमें सोचकर ही बातों को कहना चाहिए। अगर आपको ये गरीब और अमीर आदमी की कहानी पसंद आई है तो शेयर जरूर करें। मेहनत ही जीवन का धन है। कहानी अभी वक्त नहीं हुआ है, हमें कुछ देर बाद ही निकल जाना चाहिए। सभी लोग जाने की तैयारियां कर रहे थे। उन्हें पता था कि अब यहाँ पर रुकना आसान नहीं है। उन सभी का वक्त साथ साथ में बीता था, लेकिन अब ऐसा समय आ गया था कि सभी को अलग हो जाना था। वह उसी गांव में साथ साथ बड़े हुए थे और उन्हें बहुत अच्छा लगता था क्योंकि उनका बचपन भी साथ में गुजरा हुआ था, लेकिन अचानक आई समस्या की वजह से उन्हें जाना पड़ रहा था। अब तो समझ गए थे कि यहाँ पर रुकना अच्छा नहीं रहेगा, अगर हम यहाँ पर रुकते हैं तो मुसीबतें बढ़ती चली जाएंगी, कम नहीं होगी।
जब जमीन नहीं होगी। सेठ भी कुछ देर बाद आ गया था। उसने कहा था कि तुमने हमारा कर्जा लिया था लेकिन तुमने अभी तक भी उसे वापस नहीं किया है, इसलिए मैं तुम्हारी जमीन ले रहा हूँ। ये बात तुम्हें मैं बता चुका हूँ, इसलिए तुम्हें अब यह जमीन मुझे देनी होगी। ये बात सभी जानते थे कि जब जमीन नहीं होगी तो यहाँ पर रुकने का कोई फायदा नहीं है। उस गांव को छोड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन अब उनके सामने मजबूरी आ गई थी, अभी कुछ नहीं कर सकते थे। अब उन्हें छोड़कर जाना ही होगा, ये बात है सभी जानते थे, लेकिन जब कुछ हो ही नहीं सकता तो इस बारे में सोचना बेकार है। सभी सभी लोग कहने लगे कि हम ये बात जानते हैं कि हमें आपको अपनी जमीन देनी होगी और इस बारे में हम और सोच विचार भी नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास इतना धन नहीं है जो आपको लौटा पाए, इसलिए हम आपको अपनी जमीन दे रहे हैं और यहाँ से जा रहे हैं। सेठ ने कहा, ठीक है, मुझे जमीन मिल रही है इसलिए मुझे कोई चिंता की बात नहीं, आगे जो तुम्हें करना है वह कर सकते हैं। बचपन वहीं पर बीत गया, इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता। उसके बाद सेठ वहां से चला गया और सभी लोग जाने की तैयारी करने लगे। वैसे भी उस गांव को देख रहे थे क्योंकि उनका बचपन वहीं पर बीत गया था। अब उस गांव को छोड़ कर उन्हें जाना होगा, वह उसके बाद क्या कर पाएंगे ये बात वह नहीं जानते थे। उन्हें तो ये लग रहा था कि अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। सभी लोग वहाँ से निकल पड़े थे। घर के सभी लोग ये बात कर रहे थे, हम कहाँ जाएंगे, हमारे पास तो कोई भी जगह रहने के लिए नहीं है और अब कोई काम भी नहीं है जिसके सहारे हम अपना जीवन बिता सकते हैं। आपस में सभी बात करते हुए वहां से जा रहे थे। उन लोगों को भी देख रहे थे जिनके साथ उन्होंने बहुत समय बिताया था, अब उन्हें छोड़कर जा रहे हैं। शायद अब वह कभी भी जगह पर वापस लौटकर नहीं आ सकते हैं। ये घर तो छोड़ चुके थे, लेकिन उन्हें ऐसी कौन सी जगह मिलेगी जिस जगह पर वह काम शुरू कर सकते हैं, मगर उनके पास ज़्यादा धन भी नहीं है। इस बारे में बात करना बेकार है जिससे वह अपना काम शुरू कर सकते हैं। सभी लोगों को आज बहुत अजीब लग रहा था। उनके सामने ऐसा समय आ गया था जिस समय के बारे में भी सोच भी नहीं सकते थे। अब क्या किया जा सकता है, अब कुछ नहीं हो सकता, हम अपनी जगह छोड़ चुके हैं, इस बारे में बात करना बेकार है, हमें आगे की ओर बढ़ते रहना चाहिए। उन्हें चलते हुए काफी समय हो गया था। वो किसी ऐसी जगह नहीं जाना चाहते थे जो कि उन्हें लोग जानते हो, जिसकी वजह से उनसे पूछा जाए कि उनके साथ क्या हुआ था, इसलिए वह ऐसी जगह पर नहीं जाना चाहते थे। उन्हें चलते भी शाम हो गई थी, बहुत ज्यादा थकावट भी हो गई थी। वह सभी एक जगह रुक गए थे जहां पर खाना बन रहा था। वह बहुत ही भूखे थे और उन्हें लग रहा था कि पहले हमें खाना खा लेना चाहिए, उसके बाद ही यहाँ से जाना चाहिए। उसके बाद सभी लोगों ने खाना खाया। उनके पास ज़्यादा धन भी नहीं था क्योंकि उनके पास अब उनकी ज़मीन नहीं थी जिस पर कुछ कर सकते थे, और अगर उतना धन होता तो है इंसान बहुत परेशान हो जाता है। उस ज़मीन को छोड़ा सकते थे मगर ऐसा वह नहीं कर पाए थे। उनके सामने कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था, चारों ओर अंधेरा ही दिखाई दे रहा था। कुछ भी जब समझ में नहीं आता है तो इंसान बहुत परेशान हो जाता है। वह क्या कर सकता है इस बारे में भी सोचना जरूर है, लेकिन उस बारे में सही से कुछ भी नहीं कर पाता। उन्हें चलते हुए काफ़ी समय हो गया था और चलते चलते हुए दूसरे गांव में पहुंच गए थे। वह गांव उनके गांव से गांव की दूरी पर पड़ता था। शायद ही कोई उस गांव का व्यक्ति उधर आता था। उस गांव में पहुंच चुके थे और देख रहे थे कि यहाँ पर हमें कुछ काम मिल सकता है तो हम यहाँ पर रुक सकते हैं। अपने घर को चले छोड़कर जा चुके थे क्योंकि उनके पास कोई काम नहीं था। अगर वहाँ पर कोई काम करते तो शायद हमें भी अच्छा नहीं लगता, इसलिए दूसरे गांव में पहुंच गए थे और यहाँ पर अगर काम मिल जाता है तो सभी लोग यहीं पर ठहर सकते हैं। खेत के काम करवाने हैं। उस जगह पर रुके। उन्होंने काम की तलाश की। बहुत सारे लोगों से उन्होंने बात की जिससे कि काम मिल जाए और एक आदमी ने उन्हें बताया कि आपको एक एक करके काम मिल सकता है। किसी को साफ सफाई की ज़रूरत है, किसी को खेत के काम करवाने हैं और किसी को पहरा लगवाना है। अगर आप इनमें से सभी काम कर सकते हैं तो आप एक एक करके उन काम को चुन सकते हैं। आपको काम में मिल जाएगा और आपको रहने के लिए जगह भी मिल जाएगी। सभी लोगों ने एक एक करके काम करना शुरू कर दिया था और उन्हें एक छोटा सा मकान भी दे दिया गया था जिसमें वह रह सकते थे। उन्हें काम तो मिल गया था, वह काम बहुत अच्छी तरह से कर रहे थे। जब शाम हुई तो उस छोटे से घर में आए और एक दूसरे से बात करने लगे। उनका यही कहना था कि हमें काम तो मिल गया है, आमदनी बहुत अच्छी, लेकिन हमारे सामने ये समस्या है कि हम इस काम के लिए सिर्फ खाना ही खा सकते हैं, लेकिन हम इस काम में ज़्यादा कमा नहीं सकते। वह जानते थे कि जो काम कर रहे हैं उसमें आमदनी अच्छी नहीं होगी, इसलिए उन्होंने उनके साथ साथ दूसरे कामों को भी सीखना शुरू कर दिया था जिससे आमदनी बहुत अच्छी हो सकती थी। बाकी लोग तो वही काम कर रहे थे, लेकिन एक आदमी उनमें से घर बनाने का काम सीख गया था। उसे अब वह काम बहुत अच्छी तरह से आ गया था क्योंकि काम को करते करते काफ़ी वक्त बीत गया था। अब वह लकड़ी के घर बहुत अच्छी तरह बना सकता था और उसे वह काम बहुत अच्छी तरह आ गया था। वहीं पर एक सेठ रहता था। वह कहने लगा कि अगर तुम मेरे लिए लकड़ी के मकान बनाते हो तो मैं तुम्हें अच्छा धन दे सकता हूँ। अगर तुम ये काम बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो तो तुम्हें इतना धन मिलेगा कि तुम सोच भी नहीं सकते। मकान तैयार करना है, लेकिन इसमें मेहनत बहुत जरूरी है। अगर तुम बहुत सारा काम एक साथ कर सकते हो तो तुम्हें मैं काम दे सकता हूँ। वह आदमी कहने लगा, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। सेठ ने कहा कि मैं तुम्हें काम दे देता हूँ, अगर तुम उस काम को बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो तो तुम्हें बहुत अच्छा धन मिलेगा। तुम्हें एक मकान तैयार करना है और वह भी बहुत खूबसूरत होना चाहिए। उस आदमी ने काम शुरू कर दिया था। उसे पता था कि सेठ को बहुत अच्छा काम चाहिए। वह लकड़ी का काम बहुत अच्छी तरीके से कर रहा था। मकान को बहुत अच्छी तरह बना रहा था। वह लकड़ी के मकान में बहुत अच्छे अच्छे सामान का भी प्रयोग कर रहा था, जिससे कि देखने वालों को बहुत अच्छा लगे। मकान को बनाने के लिए उस आदमी ने काफ़ी समय दे दिया था। सेठ को भी लग रहा था ये आदमी बहुत ही मेहनती है और बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है। आदमी बहुत अच्छी तरह से काम करता रहा और उसने काम करने के साथ साथ बहुत ही कम मजदूर को अपने साथ में रखा था, जिससे कि उसे धन न बांटना सके। लकड़ी का मकान उसने वह काम बहुत सफाई से किया था। लकड़ी का मकान उसने बहुत अच्छा बना दिया था, जिसे देखने के बाद सभी लोग उसकी तारीफ कर रहे थे। मकान बन चुका था और सेठ ने जब मकान देखा तो कहने लगा कि ऐसा लकड़ी का मकान मैंने कभी नहीं देखा है। तुम्हारे हाथों में बहुत साफ आई है, तुम बहुत अच्छी तरह से काम करते हो और यह मकान भी बहुत अच्छे दामों पर बिक रहा है। उस आदमी का बनाया मकान तो बहुत अच्छा नजर आ रहा था। वह बहुत अच्छे दामों पर बिक रहा था और उसे उस वक्त बहुत अच्छा धन बच गया था। सेठ ने देखा ये तो बहुत अच्छी तरीके से लकड़ी के मकान बनाता है और अगर यह ऐसे ही मकान बनाता रहा तो इससे हमें काफ़ी धन मिल सकता है और इस आदमी को भी फायदा हो सकता है। अधिक मकान बन चुके हैं। सेठ ने देखा कि आदमी तो बहुत मेहनती है और उस गांव में लगभग सभी के लकड़ी के मकान बन चुके थे और वह बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहे थे। उस वक्त आदमी को बहुत ज़्यादा धन बच गया था, जिसे सेठ को भी काफ़ी फायदा पहुंच गया था। लेकिन सेठ जानता था कि यहाँ पर बहुत अधिक मकान बन चुके हैं, अब हमें इस जगह से दूसरी जगह पर जाना होगा जिससे कि हम और धन कमा सके। वह उस आदमी से मिलता है। सेठ कहता है कि हमारा काम यहाँ पर तो पूरा हो चुका।
है, लेकिन अगर तुम और भी धन कमाना चाहते हो तो हमें दूसरी जगह पर भी मकान बनाने होंगे। जब वहाँ पर मकान बनाने शुरू करेंगे तो वहाँ से बहुत सारा धन मिलेगा। वह आदमी कहता है, जैसा आप चाहते हैं वैसा ही होगा। उसके बाद आदमी सेठ के साथ दूसरे गांव में भी चला गया था, जहां पर मकान बनाने थे वहां पर मकान बनाकर बेहतर काम आ सकता था तुम्हारी जमीन। इस तरह काम करते हुए आदमी को काफ़ी वक्त भी दिया था और लगभग दो से तीन साल हो चुके थे और इस तरह उनके पास इतना धन हो गया था जितनी कि वे अपनी जमीन वापस ले सकते थे। उनके पास जब धन ज़्यादा हो गया तो वह अपने गांव वापस लौट आए। जब अपने गांव वापस आए तो फिर सेठ से मिले और कहने लगे कि जितना धन हमने अपनी जमीन के लिए दिया था उससे ज़्यादा धन हम आपको दे सकते हैं, जिससे हमारी जमीन वापस मिल जाए। सेठ ने कहा कि ठीक है, अगर तुम दे सकते हो तो इसे मैं तुम्हारी जमीन वापस कर सकता हूँ। गांव में उनका घर अभी भी खाली पड़ा हुआ था, क्योंकि घर बंद करके चले गए थे। अब उनके पास अपनी जमीन थी जिस पर वह काम कर सकते थे। वह अपनी मेहनत से वहां पर पहुंच गए थे जहां पर पहुंचना आसान नहीं था। सेठ ने कहा कि तुम सभी बहुत मेहनती हो, तुमने बहुत कम समय में अपनी जमीन वापस ले ली। मुझे तो ऐसा ही लग रहा था कि जब तुम यहाँ से चले गए कि तुम कभी भी वापस नहीं आओगे, लेकिन तुम वापस आए और मेहनत कर सकते हो, इतना धन कमा कर लाए जिससे कि अपनी जमीन भी वापस कर ली और तुम्हें धन बच भी गया। इससे ये बात पता चलती है कि तुम जीवन में कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि तुम बहुत मेहनत कर सकते हो। जो व्यक्ति मेहनत कर सकता है सब कुछ कर सकता है। मेहनत हाई जीवन का धन है। कहानी हिंदी, मेहनत ही जीवन का धन है। कहानी, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो आगे भी शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।